एनसीपी अजीत पवार गुट के नेता baba siddiqui के हत्याकांड में एक बड़ा अपडेट आया है। Lawrence Bishnoi gang ने इस हत्याकांड की जिम्मेदारी ली है, ऐसा एक सोशल मीडिया पोस्ट में दावा किया जा रहा है। उस सोशल मीडिया पोस्ट के बारे में भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि इस पूरे हत्याकांड में जो तीन आरोपी थे, दो को कल रात ही पकड़ लिया गया, यानी 12 अक्टूबर को देर रात उनको पकड़ लिया गया था। एक जो आरोपी है वो फिलहाल फरार है और पुलिस उसकी तलाश में है। सबसे पहले मैं आपको इन तीनों आरोपियों के बारे में बता देता हूं और फिर मैं उस सोशल मीडिया पोस्ट पर भी आऊंगा जिसमें Lawrence Bishnoi gang का हवाला देकर इस पूरे हत्याकांड की जिम्मेदारी ली गई है। तो आपको स्क्रीन पर इस समय तीन लोग नजर आ रहे हैं। पहला शख्स गुरमेल बलजीत सिंह, उम्र 23 साल है और यह हरियाणा का रहने वाला है। दूसरा आरोपी धर्मराज राजेश कश्यप, उम्र 19 साल है और ये उत्तर प्रदेश का रहने वाला है। और तीसरा व्यक्ति, इसका नाम शिव कुमार बताया जा रहा है और ये भी उत्तर प्रदेश का रहने वाला है और पिछले 5-6 सालों से ये पुणे में एक स्क्रैप व्यापारी के यहाँ काम कर रहा है। और कहा यह जा रहा है कि ये एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट किलिंग है। महाराष्ट्र पुलिस के जो अधिकारी हैं उन्होंने ये कहा है मीडिया से बातचीत में कि ये कॉन्ट्रैक्ट किलिंग है और अभी तक जो खबरें सामने आ रही हैं उसमें ये दावा किया जा रहा है कि पचास हजार रुपए, महज पचास हजार रुपए इस कॉन्ट्रैक्ट किलिंग के लिए इन तीनों आरोपियों ने लिए थे। और जो मास्टरमाइंड शिव है, शिव कुमार, वो जो फरार है, वही इस पूरे हत्याकांड का मास्टरमाइंड है। अब मैं आता हूं उस सोशल मीडिया पोस्ट पर। स्क्रीन पर आपको इस समय ये पोस्ट दिख रही है। इसकी भाषा पे मत जाइएगा, हिंदी थोड़ी खराब है। मैं आपको बता देता हूं इसमें लिखा क्या है। शुभू लोनकर महाराष्ट्र, इस नाम से Facebook पर एक यूजर है और इसकी पोस्ट को आप अगर देखें तो जो पोस्ट पर आप देखेंगे तो लिखा है फ्रेंड्स, यानी ये पोस्ट करने से पहले पोस्ट का फोटो खींचकर शेयर किया गया है अलग-अलग जगहों पर। और ये जो शुभू लोनकर महाराष्ट्र नाम के यूजर ने जो पोस्ट किया है, ये सिर्फ जो उसकी फ्रेंड लिस्ट में है उसे ये पोस्ट दिखेगी। तो आप अगर Facebook पे ये पोस्ट देखना चाहेंगे आपको नहीं दिखेगी, इसलिए ये फोटो खींचकर भेजा गया है। इसमें जो है Lawrence Bishnoi का हैशटैग यूज किया है, Lawrence hashtag Lawrence Bishnoi group, hashtag Anmol Bishnoi, hashtag Ankit Badu Sherewala. तो लिखा है टैग करते हुए शुभू लोनकर ने, इसमें लिखा है कि Salman खान, हम ये जंग नहीं चाहते थे, पर तुमने हमारे भाई का नुकसान करवाया। आज जो baba siddique के शराफत में पुल बांध रहे हैं वो एक टाइम पर दाऊद के साथ मकोका एक्ट में था। इसके मरने का कारण अनुज थापन और दाऊद को बॉलीवुड राजनीति प्रॉपर्टी डीलिंग से जोड़ना था। हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, पर जो भी Salman खान और दाऊद गैंग की हेल्प करेगा अपना हिसाब किताब लगाकर रखना। हमारे किसी भी भाई को कोई भी मरवाएगा तो हम प्रतिक्रिया जरूर देंगे, हमने पहले वार कभी नहीं किया है। ये जिस व्यक्ति का यहां पर नाम बताया जा रहा है अनुज थापन, दरअसल अनुज थापन वो व्यक्ति है, 14 अप्रैल को आपको याद दिला दें, इससे पहले इसी साल 14 अप्रैल को Lawrence Bishnoi गैंग के तीन लोगों ने, दो लोगों ने Salman खान का जो घर है मुंबई में गैलेक्सी अपार्टमेंट, वहां पर फायरिंग की थी और वहां जो फायरिंग की थी उसके बाद वहां दीवारों में और विंडो पर जो है गोलियों के निशान भी देखे गए थे और उस फायरिंग की जिम्मेदारी भी ली थी Lawrence Bishnoi गैंग ने। इस मामले में मुंबई क्राइम ब्रांच ने 25 अप्रैल को 32 साल के अनुज को और सुभाष चंद्र जिसकी उम्र 37 साल है, उन दोनों को पंजाब से पकड़ा था और दोनों, इन दोनों ने इस घटना के लिए हथियार मुहैया कराए थे, ऐसा मुंबई क्राइम ब्रांच ने दावा किया था। अनुज थापन ने जब उस वो पुलिस कस्टडी में था, क्राइम ब्रांच के लॉकअप में था, 1 मई की दोपहर को अनुज थापन ने अंदर सुसाइड कर लिया, वहां पर उसने आत्महत्या कर ली। उसके बाद हालांकि उसे हॉस्पिटल ले जाया गया लेकिन उसकी मौत हो गई। तो अब यहां पर जो Facebook पोस्ट आपको नजर आ रहा है उसमें यह दावा किया जा रहा है अनुज थापन का नाम लेकर कि अनुज थापन, उनका जो आदमी था अनुज थापन वो मर गया और जो भी दाऊद इब्राहिम और Salman खान की मदद करेगा तो उसको जो है हम मरवाएंगे, ऐसा पोस्ट में क्लेम किया गया है। अब देखिए, इस पूरे सोशल मीडिया पोस्ट की जो मुंबई क्राइम ब्रांच है, जो महाराष्ट्र पुलिस है, वो जांच कर रही है कि आखिर ये पोस्ट सही है या नहीं और ये पोस्ट कहां से किया गया है, कितने बजे किया गया है, तमाम पहलुओं की Mumbai police, Mumbai crime branch जांच कर रही है। तो कई बार ऐसा भी होता है, हमने अक्सर देखा है, इसके दो पहलू हैं। इस अगर हम Facebook पोस्ट को देखें तो कई बार जो अपराधी होते हैं सिर्फ अपना नाम जो है उनका हो जाए, इस वजह से वो किसी भी मामले में जिम्मेदारी ले लेते हैं। हालांकि पिछले दो जो मामले थे उसमें Salman खान के घर जो फायरिंग हुई थी उसमें Lawrence Bishnoi गैंग ने जो है नाम लिया था, कहा था कि ये ये काम हमने किया है और उसने इसकी पूरी जिम्मेदारी ली थी। और इस वाले पोस्ट में जिस तरीके से अनुज का नाम का जिक्र करके और Salman खान और दाऊद का जिक्र किया गया है, इससे जो है पहली नज़र में तो ऐसा लग रहा है कि ये Lawrence Bishnoi गैंग का काम हो सकता है, क्योंकि इससे पहले जब कल हत्या की खबर आई थी, baba siddique की हत्या की खबर आई थी, तब ये भी कहा जा रहा था कि इस पूरे हत्याकांड में Lawrence Bishnoi गैंग का भी हाथ हो सकता है। तो दिल्ली पुलिस जो है हत्या की जांच के लिए स्पेशल टीम मुंबई भेज रही है और दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के सूत्रों का कहना है कि इस, इसमें कोई एक संदिग्ध गैंगस्टर की भूमिका भी हो सकती है। तो इसमें तीसरा आरोपी जो हमने आपको बताया उसको उसकी भी तलाश जारी है और इस पूरी सोशल मीडिया पोस्ट की वजह से अब मामले का, का जो पूरा एंगल है वो बदल गया है और पूरा फोकस हो गया है Lawrence Bishnoi गैंग पर। और कहा यह जा रहा है कि ये कॉन्ट्रैक्ट किलिंग है, पचास हज़ार रुपये दिए गए, ये तीन लोग थे और दावे ये भी किए जा रहे हैं मीडिया रिपोर्ट्स में कि इन तीनों को पता नहीं था कि baba siddique kaun है। बस एक फोटो मिला जो कि कॉन्ट्रैक्ट किलिंग में होता है, एक फोटो मिलता है, पैसा मिलता है, रेकी होती है, उसके बाद उसकी हत्या कर दी जाती है। तो इस तरीके से इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया है, जैसे कि पुलिस सोर्सेज के हवाले से मीडिया रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं। एक और अपडेट आ रही है जो कि मीडिया रिपोर्ट्स में ये दावा किया जा रहा है, पुलिस सोर्सेज के हवाले से कहा जा रहा है कि चार लोग इसमें शामिल थे। तीन के हमने आपको तीनों की तस्वीर दिखा दी जो कि तीन फ्रंट फुट में थे, एक बैकएंड पे काम कर रहा था जो कि घटनास्थल पर मौजूद नहीं था, लेकिन वो हत्या की प्लानिंग और रेकी में शामिल जरूर था। और ये दावा किया जा रहा है कि 2 सितंबर से ये लोग कुर्ला में एक किराए का घर लेकर रह रहे थे, जिसकी कीमत करीब 14 से पंद्रह हजार रुपए बताई जा रही है कि ये लोग 2 सितंबर से रुके हुए थे। 2 सितंबर से हम देखें तो 12 अक्टूबर को इस हत्याकांड को अंजाम दिया है। करीब 40 दिन से ये लोग कुर्ला में एक किराए का कमरा लेकर रह रहे थे और रेकी कर रहे थे पिछले करीब 30-40 दिनों से। और चारों को पचास-पचास हजार रुपए दिए गए थे। जो पचास हजार रुपए की कॉन्ट्रैक्ट किलिंग की बात हो रही है, कुल मिला के 2 लाख रुपए ऐसा मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है। और ये तीनों आरोपी, कहा यह भी जा रहा है कि तीनों आरोपी एक दूसरे को जानते नहीं थे, लेकिन ये संपर्क में आए हैं। पंजाब की एक जेल में Lawrence Bishnoi गैंग का एक मेंबर था, उसके जरिए ये तीनों संपर्क में आए हैं और फिर उन्हें कॉन्ट्रैक्ट किलिंग के लिए पैसे दिए गए और उन्होंने इस हत्याकांड को अंजाम दिया है। तो इस Facebook पोस्ट की सच्चाई क्या है ये तो पुलिस जांच के बाद ही सामने होगा, लेकिन जो कल से कयास लगाए जा रहे थे और ये दावे किए जा रहे थे इस पूरे हत्याकांड में कहीं ना कहीं Lawrence Bishnoi का हाथ है, जो कि फिलहाल गुजरात की साबरमती जेल में बंद है, उसका हाथ बताया जा रहा है। तो इस Facebook पोस्ट से ये काफी हद तक अब सामने आ गया है कि इस मामले में Lawrence Bishnoi की भी भूमिका हो सकती है। Facebook पोस्ट की जांच की जा रही है, Lawrence Bishnoi की सं, जो संलिप्तता है उसकी भी जांच की जा रही है। जो भी इस मामले में अपडेट आएगा, जैसे ही पुलिस इस मामले में खुलासे करेगी, हम Lallantop के जरिए आप तक ये सारी जानकारी पहुंचाते रहेंगे। कैमरे के पीछे मेरे साथी आलोक इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे थे। मेरा नाम विकास वर्मा है, देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।